नमस्कार साथियों, टीचर्स आफ बिहार के टीओ बी ग्यान में आज मैं पुना उपस्थित हूँ एक नए वीडियो के साथ, जी हाँ, आज मैं आपको पताने जा रहा हूँ एक ऐसे एप के बारे में, जिसके माध्यम से आप सौ लोगों के साथ वीडियो कॉन्फरेंसिंग कर सकते हैं, जी हाँ, नाम है इसका जूम, लेकिन दोस्तों मैं इससे पहले बताना चाहता हूँ कि जो एडवाईजरी जारी हुई है, गवर्मेंट साइड से कि आप जूम यूज नहीं करें, या जूम यूज करने पर आपके डेटा को जो है, वो हैक कर लिया जाता है, मैं आएए सबसे पहले हम जूम को कैसे इंस्टॉल करते हैं अपने फोन में, ये सीखेंगे और इसके बाद हम ये भी सीखेंगे कि जूम के माध्यम से हम कोई भी मीटिंग को जॉइन कैसे करें और खुद जूम के माध्यम से हम कोई भी मीटिंग को और गनाइज कैसे करें, तो ऐसा आइकन आपके भी फोन में बना होता है इस पर आप क्लिक करिए सबसे उपर में सर्च में जहां पर ऑप्शन आपको आ रहा है सर्च फूर आप्स और गेम्स यहां जाईए और लिखिए जैसे आप सर्च करेंगी यह देखिए जूम क्लाउड मीटिंग्स नाम से एक एप आप आचुका है और इसे हमें इंस्ट्रॉल कर लेना है दोस्तों मैं बताऊं यह बहुत ही बहतरीन एप्लिकेशन है जहां हम सिर्फ सो लोगों को जोर ही नहीं सकते हैं बलकि अपने मोबाइल की स्क्रीन शेरिंग का भी काम कर सकते हैं हम किसी को कुछ सिखा सकते हैं इन फैक्ट कोई फाइल भेज सकते हैं लेकिन सेक्योटी परपस से अगर ध्यान हम बात करें तो इसमें आपको एक मीटिंग आईडी बनती है और एक पासवर्ड भी बनता है तो अगर यह पासवर्ड अगर आप जिनरेट कर देते हैं तो यह ज क्लावड मीटिंग मेरे फ़ोन में इंस्ट्रйल हो चुका है आईए हम सबसे पहले इसे ऑपें करके देखते हैं यह 하면서 मेरे सबसे नीचे में जूम आ चुका है हमें इस पर क्लिक करना है क्लिक करने के साथ ही जूम में देखिए तीन ऑप्शन आ रहा है É join a meeting sign up or signing join a meeting आप इस जूम में में बताना चाहते मैं वारे व्योज को कि इसमें आपको रेजिस्टर होने कि कोई जरूरत नहीं है अगर आप कोई मीटिंग ऑरगनाइज नहीं करना लोग आप जोड़े उनको फिर आपको sign up या sign in करने की जरूरत होती है तो देखिए सबसे पहला जो है join a meeting के option जो blue color का है उस पर हमें click करना है और click करते ही यह देखिए यहाँ पर meeting ID पूछ रहा है meeting ID एक create होता है वो एक meeting ID होता है हमें यहाँ पर meeting ID डालना पड़ता है और तब जाकर के हम यहाँ पर join meeting का option on हो जाता है और इसके माध्यम से हम कोई meeting join कर सकते हैं दोस्तों एक तरीका तो यह है दूसरा तरीका जो बहुत आसान है मैं दिखाना चाहता हूं और आपको एक यह देना चाहता हूं हमारे एक साथ ही अभी जूम मीटिंग पर आ चुके हैं और वो चाहते हैं कि मैं उनके इस meeting में शामिल हूं तो उन्होंने मुझे अपने WhatsApp पर मेरे WhatsApp पर उन्होंने आईडी जूम का एक लिंक भेजा है आईए देखते हैं कैसे उस लिंक के माध्यम से कोई भी आईडी बीना साइन अप किये जॉइन कर सकते हैं तो यह देखिए सबसे पहले मुझे अपना WhatsApp खोलना है WhatsApp देखिए खुलने के बाद यह देखिए शिवेंद्र सुमन जी ने मुझे बोला है प्लीज जॉइन मीटिंग और यह देखिए उन्होंने मुझे एक बकाइदा एक मैसेज बेजा है जिसमें उन्होंने लिखा है टॉपिक टीचर्स आप बिहार मीटिंग टाइम पंदरह मही को तीन बजे से चुकि यह प्लेस उन्होंने वह बाई डिफॉर्ट लिया है हम लोग इस प्लेस को बदल सकते हैं और देखिए उसके नीचे एक जॉइन जूम मीटिंग का एक लिक करके लिंक आ रहा है ब्लू कलर का दोस्तों यही वो लिंक है जिस पर हमको क्लिक करने के बाद आटोमेटिकली हम किसे भी मीटिंग में जॉइन हो सकते हैं और उसके नीचे आप देख सकते हैं मीटिंग आईडी भी दिया हुआ है मैं जब पहली बात आपको दिखा रहा था जहां पर मीटिंग आईडी डालने की बात कर रहा था मैं इस मीटिंग आईडी को वहां भी ड यह देखिए यह पूछ रहा है open with chrome के माध्यम से open करना चाहता है यह जूम के माध्यम से तो obviously दोस्तों हम लोग यहां पर जूम के माध्यम को ही select करेंगे और देखिए यहां पर हमारी meeting के लिए यह prepare हो रहा है यह पूछ रहा है आपका नाम क्या है मैंने अपना नाम दे दिया और okay बटन दबा दिया और देखिए यह मुझे connect रहा है दोस्तों बहुत आसान है और आप कह सकते हैं कि यह इतना आसान है आप एक link पर क्लिक करके कोई भी meeting में जॉइन कर सकते हैं लेकिन उसके बाद आपको मैं एक एक करके आपको बताता हूं यह देखिए हमारे जो साथी हैं शिवेंद्र जी उन्होंने इस meeting को शुरू कर दिय लेकिन अभी ना मेरा मेरी तस्वीर उन तक जा रही है नो मेरी आवाज जा रही है उसके लिए आप नीचे में देखिए एक red color का जो दिख रहा है आपको जिसमें लिख रहा है start video और वो cross है इसका मतलब है कि मेरी तस्वीर हमारे जो दूसरे साथी हैं उन तक नहीं जा रह क्लिक करना होगा कि आप से एक बार पूछेगा कि क्रिक करना है और देखिए मेरी तस्वीर यहां पर आ चुकी है स्क्रीन में आप देख सकते हैं छोटे स्क्रीन में मेरी तस्वीर आ चुकी है वो हमारे साथी जो है वो उधर बैठे हुए अब देखिए उसके बगल में अभी मेरे मेरी तस्वीर आ रही है लेकिन मेरा जो आवाज है मेरी जो आवाज है वो उन तक नहीं जा रह रहें कि अवाज नहीं जा रहा है बिलकुल उसके लिए आपको करना होगा Join Audio जो पहला Option है नीचे में Join Audio पर आप क्लिक करेंगे और देखिए ये आप से पूछ रहा है Call Dear Device Audio Yes Call dire Device Audio पर भी आपको चूना है और जैसे किया फिर से allow करते ही ये आपका microphone on हो चुका है और साथियों इसका मतलब ये हुआ कि अब आपकी आवाज आपके सामने वाले के पास जा रही है और सामने वाले जो host है उनकी आवाज आप तक आ रही है तो है ना बहुत आसान दोस्तों यही ध्यान हमें देना है meeting के सब्सक्राइब कि हमारा जो वीडियो है और audio दोनों बंद ना हो तो दोस्तों इस वीडियो के पार्ट वन में आज हम लोगों ने जाना कि कैसे किसी भी meeting को जॉइन किया जाता है कैसा लगा यह वीडियो जरूर बताए और Teachers of Bihar के YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद